दोस्तों मैं नाम विशाल और अगर आप भारती रेलवे से जुड़ी जनकारी सरल भाषा में जानना चाहते हैं तो आप एकदम सही जगा पर आए हैं और दोस्तों भारती रेलवे ने ग्यारा महिनों बाद ब्लाक डामेंड एक्सप्रेस को फिर से शुरू किया है और 13 फरव 22387-88 ब्लाक डामेंड एक्सप्रेस एक सुपर फास्ट एक्सप्रेस ट्रेन है जिसे की 1 जुलाई 2013 से शुरू किया गया था ये ट्रेन कॉलकता और धनबाद को कनेक्ट करती है हावडा से धनबाद के बीच में ये ट्रेन टोटल 271 किलोमेटर कवर करती है 57 किलोमेटर पति इन तरह के कोचेस होते हैं चेर कार, सेकंड सिटिंग और जनरल कोचेस पर कोरुणा के वज़े से जब ये ट्रेन 13 फरवरी से शुरू होगी ये ट्रेन पूरी तरह एक रिजर्व ट्रेन होके चलेगी यानि कि इसमें कोई भी जनरल टिकट्स नहीं दिये जाएंगे हावडा से धनबाद की बीच में इस ट्रेन के टोटल 14 होल्ट्स हैं जो की हैं सेरोफुली, बैंडल, बर्दमान, मनकर, पानागड, दुरुगापूर, वारिया, अंडाल, रानी गंज, आसनसूल, सितारामपूर, कुल्टी, बढाकर, कुमर डुबी और दोस्तों इस ट्रेन को हावडा के WAP7 द्वारा खीचा जाता है और दोस्तों अब मैं आपको 13 फरवरी से जो हावडा धनबाद Black Diamond Express चलने जारी है उसके नए टाइम टेबल के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ 11 महिने बाद धनबाद से हावडा जाने वाली Black Diamond Express फिर से चलेगी रेलवे ने 13 फरवरी से इस ट्रेन को चलाने की घोशना कर दी है वापसी में हावडा से ये ट्रेन 14 फरवरी से चलेगी रेलवे ने इस ट्रेन के टाइम टेबल में भी आशिक तोर पर संसोधन किया है पहल जाकि धनबाद से खुलने के बाद अन्य किसी स्टेशन पर पहुँचने या खुलने के समय में फिर बदल नहीं होगा वापसी में हावडा से पुराने समय पर ही ये खुलेगी धनबाद आगमन पहले दिन 11 बच के 10 मिनट पर होता था जो अब 11 बच कर 18 मिनट पर होगा ब्लैक डाइमंड एक्सप्रेस पहले की तरह 22 कोचो के साथ ही चलेगी रेलवे ने अगले आदेश तक इस ट्रेन को स्पेशल बना कर चलाने का एलान किया है इस ट्रेन में सफर के लिए आरक्षन कराना होगा एसी चेयर कार और सेकेंड सीटिंग में आरक्षन कराकर यातरा कर सकेंगे जेनरल टिकट नहीं मिलेगा तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें अगर आप इस चैनल पर पहली बारा हैं या फिर आपको ऐसे वीडियो जखना पसंद है तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें जैहिंद